आज हम लेकर आए हैं आप लोगों के लिए बसंत पंचमी स्पेशल पेड़ा की रेसिपी। इन पेड़ों को आज हम सिर्फ और सिर्फ चार चम्मच दूध की मलाई से बनाकर तैयार करेंगे। बिना मावा, बिना पनीर, बिना चाशनी और बिना गैस जलाए बहुत ही Tasty हमारे पेड़े बनेंगे, वो भी सिर्फ पाँच मिनट में। तो आज की रेसिपी आप लोगों को अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और जो लोग चैनल पर नए हो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। इसी तरह की और भी नई रेसिपी देखने के लिए बहुत ही Tasty हमारे पेड़े बनकर तैयार होते हैं, वो भी हम बिना गैस जलाए इस पेड़े को बनाएंगे। तो चलिए रेसिपी को शुरू करते हैं और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। तो पेड़े को बनाने के लिए यहाँ पर मैंने लिया है ग्राइंडिंग जार। इसमें हम डालेंगे Bhune hue चने। तो यहाँ पर मैंने एक कटोरी भुना हुआ चना लिया है। इसमें हम डालेंगे चार चम्मच चीनी। तो चीनी को हम नाप कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने चार चम्मच चीनी पहले से नाप कर कटोरी में रखी थी। अब यहाँ पर फ्लेवर के लिए डालेंगे एक हरी इलायची। इसी के साथ हम डालेंगे मावा वाला टेक्सचर आए इसमें तो दो चम्मच मिल्क पाउडर। मावा जैसा ही फ्लेवर आएगा मिल्क पाउडर डालने से। इस तरह से सारी चीज़ों को मैंने पीस लिया है। बहुत ही अच्छा इसका पाउडर है जो बन चुका है। देखिए इसका पाउडर है बहुत अच्छे से बना है, यह बहुत अच्छे से पिस चुका है। तो चलिए इसको किसी बर्तन में हम ट्रांसफ़र करेंगे। अब हमें इसका डो लगाना है। तो डो लगाने के लिए यहाँ पर हम लेंगे दूध की फ्रेश मलाई। यदि आपके पास दूध की फ्रेश मलाई ना हो तो आप दूध का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने दूध की मलाई निकाली है। इस मलाई का हम इस्तेमाल करेंगे। यहाँ पर हमें चार चम्मच मलाई की ज़रूरत पड़ी तो यहाँ पर मैं चार चम्मच मलाई है जो सारी डाल देती हूँ। चार चम्मच मलाई में ही ये डो बहुत अच्छे से बन जाएगा, क्योंकि इसमें जो हमने मिल्क पाउडर डाला है उसके कारण इसमें बहुत ही कम दूध या मलाई का इस्तेमाल होता है। बहुत ही जल्दी से यह डो बन जाता है। यहाँ पर हम थोड़ा डो इस तरह का रखेंगे। यह देख सकते हैं थोड़ी सॉफ्ट सा है। तो डो हमारा बन चुका है। तो चलिए इसकी हम छोटी-छोटी सी लोइयाँ निकाल लेते हैं। इस तरह से हम छोटी-छोटी लोइयाँ निकाल लेते हैं, क्योंकि हम बना रहे हैं पेड़ा। बहुत ही Tasty पेड़ा लगते हैं इस तरह से बनाकर। तो देखिए एक बार इसमें हमने जो मिल्क पाउडर डाला है उसके कारण इनका फ्लेवर है जो बहुत ही अलग और डिफरेंट होता है। लगता है जैसे यह मावा हो, मावा का ही फ्लेवर आता है इन पेड़ों में। इस तरह की मैंने इसकी लोइयाँ निकाल ली हैं। अब हम पेड़ा बनाना शुरू करेंगे। तो बस हाथ पर इस तरह से गोली बनाइए, गोल लड्डू जैसी बनाइए, थोड़ा चपटा करें और इनको हम थोड़ा घुमाते हुए पेड़ा की शेप देंगे इस तरह से। बहुत ही आसानी से बन जाती है रेसिपी और इनको बनाने में पाँच सात मिनट का ही समय लगता है। और हम इस मिठाई को बिना गैस जलाए हुए बना रहे हैं तो हम इस मिठाई को कहीं भी बैठकर बना सकते हैं।
तो यहाँ पर मैंने दो पेड़े बना लिए, इसी तरह से हम सारे पेड़े तैयार करेंगे। तो बस यहाँ पर मैं सेंटर पर इनको रखती जाऊँगी। प्लेट में मैंने इनको ट्रे पर सेट कर दिया है। देख सकते हैं इनकी लुकिंग बहुत ही अच्छी आई है। मैं आप लोगों को कट करके दिखा देती हूँ। इनका टेक्सचर देखिए बहुत ही अच्छा आता है। देख सकते हैं बहुत ही एकदम दानेदार हमारी मिठाई बनी है। तो आज की रेसिपी आप लोगों को कैसी लगी है कमेंट में ज़रूर बताइए मुझे। मैं आप लोगों को पास से दिखा रही हूँ। देखिए इनका टेक्सचर बहुत ही लाजवाब हमारी मिठाई बनी है। तो इसी तरह की और भी नई रेसिपी देखने के लिए बेल आइकन को ऑन करें।